अलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विशुर तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Excel में Concate Function का इस्तमाल कैसे करते हैं मैं Concate की बात कर रहा हूँ Concate की नहीं दोनों में क्या अंतर होता है अभी जब formula यूज करेंगे तो आपको clear हो जाएगा अब यहां पर आप देख रहे हैं कि ABCD अलग अलग cell में है अगर हमको AC cell में लाना है तो इसके लिए हम Concate Function का इस्तमाल करते हैं अंतर क्या होता है दोनों में Concatenate में हमको कॉमा यूज करना पड़ता है मतलब उसमें आप range नहीं select कर सकते हैं ठीक है अगर range select करके ब्रैकेट क्लोज करके इंटर बटन प्रेस करेंगे तो वहां पर error शो करेगा लेकिन Concate में आप range select कर सकते हैं अब यूज करना देख लेते इंटर बटन प्रेस किया तो ही देखिए साब एकी सेल में आगे